Hello everyone, welcome to Jadoun Indian Kitchen. कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे।
आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ homemade sambar masala recipe. बिल्कुल मार्केट जैसा sambar masala हम घर पर बनाएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि साउथ इंडियन स्टाइल में sambar अगर आप बनाना सीखना चाहते हैं तो उसका वीडियो मेरे चैनल पर पहले से अवेलेबल है। आपको मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहां जा कर के चेकआउट कर सकते हैं, या फिर मैं आई बटन पर लगा दूँगी, आप वहां से भी चेकआउट कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं sambar masala हम किस तरह से बनाएंगे। Sambar masala बनाने के लिए हम एक चम्मच ज़ीरा लेंगे, एक चम्मच उड़द की धुली हुई दाल, दस से बारह ये काली मिर्च और ये आधा चम्मच मेथी दाना, चार से पाँच सूखी साबुत लाल मिर्च लेंगे, एक चम्मच सूखा धनिया पाउडर, एक चम्मच राई, एक चम्मच चना दाल, चार से पाँच कटे हुए नारियल के टुकड़े। इन सबको डालकर अब हम गैस ऑन करके लो टू मीडियम फ्लेम पर सभी को भून लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए हम इन्हें भूनेंगे। मैं यहाँ करी पत्ता डालना भूल गई थी। हम आठ से दस करी पत्ते भी डालकर सभी मसालों को रोस्ट कर लेते हैं। इनका हल्का सा कलर चेंज होने तक हमें इन्हें अच्छे से भूनना है। इसमें से मसाले से कच्चापन निकल जाए और हल्की सी अच्छी सी खुशबू आने लगे। हल्के से क्रंची हो गए हैं हमारे मसाले। हमने इन्हें दो से तीन मिनट के लिए भुना है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और सभी को ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम मसालों को एक जार में डाल करके पीसेंगे। मसाले हमारे अच्छे से ठंडे हो गए हैं। अब हम मिक्सर का एक जार लेंगे और इसमें हम सभी मसालों को डाल देते हैं। अब हम इसमें आधा चम्मच Haldi Powder डालेंगे, एक तिहाई चम्मच नमक डालेंगे और एक तिहाई चम्मच हींग डालकर सभी को पीसकर फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लेते हैं। ये देखिए, बिल्कुल sambar masala हमारा बनकर के तैयार है, एकदम फाइन पाउडर बना है। चलिए इसे एक प्लेट में निकाल देते हैं। देखिए, बिल्कुल मार्केट जैसा हमारा sambar masala बनकर के तैयार हुआ है। इसे आप एक एयर टाइट कंटेनर में भरकर फ्रिज में आराम से एक से दो महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी आप sambar बनाएं तो आप इसे यूज़ करें। कैसा लगा गाइस आपको हमारा ये वीडियो, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और भी इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल Jadoun Indian Kitchen को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लें, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। Thanks for watching. Bye bye guys.